Bharat में तो हर जगह इस वक्त प्रचंड गर्मी है और मुझे लगता है कि जो लोग इस गर्मी के बावजूद और अपनी कठिनाइयों के बावजूद बाहर आ रहे हैं वोट देने, उनकी प्रशंसा भी बनती है और मुझे लगता है कि उनका प्रोत्साहन भी बनता है। सर, आप लोग दोनों पति पत्नी हैं, तो देखिए वोट देने आए आप, मैं देख रही थी।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
आ, क्या नाम है आपका सर?
मेरा नाम तो ऋषि कुमार है और इसका नाम है सुनीता।
अच्छा, तो ऋषि और सुनीता जी, इतनी गर्मी है उसके बावजूद लोग वोट देने आ रहे हैं?
हाँ जी, हाँ जी, आ रहे हैं हमारे मोहल्ले से, मैंने तो ज़्यादातर देखा है लोग वोट डालने ही आ रहे हैं।
हाँ, तो क्या लगता है इतनी गर्मी के बावजूद भी लोग वोट वोट
हाँ।
वोट डालना ये हमारा अधिकार है, डालना चाहिए वोट, अच्छा लगता है वोट डालना।
देने क्यों निकल रहे हैं? दिमाग में उनके क्या है? हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। सर आपका नाम?
मैडम गर्मी गर्मी मेरा नाम राजन है। गर्मी तो हर साल पड़ती है, वोट पाँच साल बाद आते हैं, है?
क्या बात है,
और पाँच मिनट की मेहनत नहीं करेंगे देश के लिए तो क्या करेंगे?
क्योंकि फिर सरकार भी आपने चुननी है, फिर बाद में किसी को कुछ कह नहीं सकते हैं। मैम आप आई हैं, मुझे बताइए कि आगरा के लोग उत्साहित हैं वोटिंग के लिए?
हाँ, बिल्कुल उत्साहित है।
आप महिला हैं, महिलाओं के क्या मुद्दे हैं आगरा में, क्या आपको लगता है दिक्कत है, क्या सुधार की जरूरत है, क्या अच्छा है?
देश में शांति।
जब से आ, मेरा नाम रितिका है, जब से बीजेपी की सरकार आई है और हमारे सीएम जब से बने हैं, दोबारा जब बने थे तब से अब तक बहुत ज़्यादा प्रगति हुई है साफ सफाई में, और गुंडागर्दी से बहुत ज़्यादा राहत मिली है। और महिलाओं के लिए आगे ये होना चाहिए कि जॉब्स और अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह ज़्यादा होनी चाहिए। जैसे मेट्रो की सुविधा आई है, ये भी बहुत अच्छी बात है। आज से दस साल पहले हमारे आगरा में ऐसा कुछ नहीं था जो दस साल बाद चेंजेस हुए हैं। मेरे लिए यही है कि मोदी जी वापस आने चाहिए।
गुंडाई और गुंडागर्दी की वो बात कर रहे हैं, तो आपको लगता है कि उसमें फर्क पड़ा है?
बहुत बहुत फर्क पड़ा।
क्योंकि महिलाएं सुरक्षा के बारे में बेहतर बता सकती हैं।
फर्क पड़ा है, गुंडागर्दी कम हुई है, साफ सफाई भी हुई है। मोदी सरकार को आना चाहिए।
अच्छा, उन्हें ही आना चाहिए। मुझे ये बताइए, और भी तो वोटिंग हो रही है, बड़े बड़े आज चेहरे हैं, शिवराज जी की वोटिंग हो रही है वहां मध्य प्रदेश में, ज्योतिरादित्य सिंधिया के लिए भी वोटिंग हो रही है, मतलब अगर उनकी सीट पर जहां से वो लड़ रहे हैं, खुद अमित शाह जी गुजरात में।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हम तो ये चाहते हैं जी मोदी जी ही आने चाहिए।
अच्छा।
मोदी जी और योगी जी, क्यों? इनका जो मैनेजमेंट है बहुत अच्छा है और इन्होंने देश को बहुत सुधारा है और खासकर यूपी में तो गुंडागर्दी है ही नहीं हमारी नज़र में।
अच्छा,
नहीं तो क्या होता था, आगरा में, मुजफ्फरनगर में, मेरठ में बहुत दंगे होते रहते थे, अलीगढ़ में। वो आज हमारे तो सुनवाई में नहीं होता कि कहीं दंगा हो रहा है और हमें बहुत अच्छा लगता है। और हम हम जो हैं हिंदू हैं और इसमें मुसलमान भी बहुत खुश हैं कि दंगे नहीं हो रहे, क्योंकि हमारे मित्र हैं मुसलमान कहीं व्यापारी लोग, वो सारे खुश हैं कि योगी और मोदी की वजह से आगरा के अंदर बिल्कुल दंगे नहीं हो रहे।
देखिए अच्छी बात यह है हर धर्म के लोग सब लोग मिलकर रहे, प्यार से रहें, जैसा आपने कहा सौहार्द से रहें, और कि, किसी तरह का कोई दंगा ना हो, झगड़े ना हो, ये आपने जो बात कही बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है सर, और इसीलिए आप जो वो बात कह रहे हैं मैं लोगों तक भी इसलिए पहुंचा रही हूं क्योंकि ये संदेश जाना चाहिए और एक आम नागरिक के जरिए जा रहा है तो और भी अच्छा है। वैभव हमारे साथ है। वैभव, जरा बताइए आप कहाँ हैं और आज वोटिंग के दिन जैसा मैंने कहा, जैसा मृदुल कह रहे थे, प्रचंड गर्मी है, लोग निकल रहे हैं, ये अपने आप में एक संदेश भी है, प्रोत्साहन भी है।
हाँ बिल्कुल सुचारिता, हम इस वक्त ग्वालियर में मौजूद हैं और ग्वालियर में प्रचंड गर्मी के बाद भी लोग बढ़ चढ़कर मतदान करने के लिए पहुंच रहे हैं। तमाम लोग हमारे साथ हैं, क्या हिंट देंगे और जो लोग अभी तक वोट डालने नहीं निकले उनको लेकर क्या कहेंगे आप?
देखिए, मेरे मानना है कि आज ये हमारे लोकतंत्र का एक बहुत बड़ा पर्व है और आज जो मैंने वोट डाला है, अभी आप देख सकते हैं, मैंने ये वोट अपने देश के शहीदों के लिए डाला है, उनको समर्पित करते हुए डाला है। उन्होंने हमें देश की अपनी जान देकर आज़ादी दिलाई थी और हमें स्वतंत्र और निर्भीक होकर वोट डालने का अधिकार दिलवाया था। मेरा सभी नागरिकों से निवेदन है कि वो अधिक से अधिक संख्या में वोट डालें, जिससे हमारे देश में एकता और अखंडता फिर से मजबूत हो सके। और सभी लोगों से अनुरोध कर रहा हूं मैं इस आपके चैनल के माध्यम से कि वोट डालने से हमारी ताकत बढ़ती है, सभी लोगों को वोट डालना चाहिए।
आप क्या हिंट देंगे, क्या मुद्दे ग्वालियर के इस बार रहने वाले हैं चुनाव में?
चुनाव में जो मुद्दे हैं वो तो रोजगार को है, शिक्षा को है और आपका व्यापार के लिए है। बाकी जैसा आपने अभी बताया कि वोट के लिए तो सभी को वोट डालना चाहिए और वोट डालना सभी का नैतिक अधिकार है। और जो वैसे वोटिंग परसेंटेज काफ़ी ठीक चल रहा है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जो लोग वोट डालने नहीं आए वो भी अभी वोट डालने आएंगे। और ये चुनाव एक महापर्व के रूप में है और सभी को वोट डालना चाहिए।
चाचा आप क्या हिंट देंगे, थोड़ा सा बताइएगा, क्या मुद्दे हैं ग्वालियर के इस बार?
कोई ग्वालियर के मुद्दे है जो अपना ग्वालियर का विकास, शिक्षा, हाँ
अब तक हुआ ग्वालियर का विकास अगर बात करें,
नहीं हुआ पर इतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था।
थोड़ा सा हिंट दीजिए, अगर कौन आएगा तो विकास ग्वालियर का और हो सकता है।
अब हम तो भी उम्मीद कर रहे हैं अपने प्रवीण पाठक जी से।
प्रवीण पाठक जी से आपको उम्मीदें हैं। आ, सर एक बार अगर आप आ, हमसे बात करें, देखिए कुछ लोग बुजुर्ग मतदाता भी हैं, थोड़ा सा हिंट दीजिएगा ग्वालियर का क्या मुद्दा इस बार रहने वाला है खास?
बस सबका साथ सबका विकास है।
सबका साथ सबका विकास।
हाँ,
कुछ युवा ऐसे हैं जो अभी भी घर पे हैं, कह रहे वोट देने नहीं जाएंगे, उनको क्या मैसेज देंगे?
उनको जागरूकता के साथ आना चाहिए, प्रसन्नता के साथ आना चाहिए, क्योंकि राम आए हैं तो, है ना। और सर्व के देश के सर्वार्थ विकास हेतु मतलब इनको बहुत आगे उत्साह के साथ आना चाहिए, उमंग।
उत्साह के साथ आना चाहिए। ग्वालियर में काम वाम हुआ है, थोड़ा सा हिंट इसको लेकर, काम को लेकर भी दीजिएगा।
नहीं नहीं, काम सब जगह अच्छे हुए हैं और अच्छे होने के काफी उम्मीद है, उसकी लिस्ट भी बन चुकी है और जो कि डिक्लेयर हो चुकी है। तो मैं तो यही कहूंगा कि आज के युवा के हर परिवार, हर मतदाता गण को बड़े प्रसन्नता के साथ में, उमंग के साथ में, उदारता के साथ में भगवान के लिए तो कम से कम आना चाहिए।
तो बिल्कुल देखिए, लगातार यहां पर वोटरों से लोग अपील करते हुए नजर आ रहे हैं और ग्वालियर के अंदर भी लगातार इस चिलचिलाती धूप में भी मतदाता अपने मत का इस्तेमाल करने के लिए पहुंच रहे हैं। बड़ी टीम इस वक्त Republic Bharat के ग्राउंड जीरो पर मौजूद है। हर एक सीट से एक एक अपडेट हम आपको बताएंगे, लेकिन फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक, कहीं जाएगा नहीं, बहुत जल्द वापस लौटेंगे।
और इसी बीच बड़ी खबर आपको बता रहे हो, ये तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। शेखर सुमन को आप देख रहे हैं, अभिनेता हैं, और कांग्रेस नेता राधिका खेड़ा जो बीजेपी में शामिल हुए हैं। तस्वीरें आपके सामने देखिए, उनको बीजेपी में शामिल किया गया है। बीजेपी की सदस्यता उन्होंने ली है। शेखर सुमन, जिससे हर कोई वाकिफ है, अभिनेता रहे हैं, और कांग्रेस नेता राधिका खेड़ा को भी आप देख सकते हैं, उनके बगल में है। उन्होंने भी, दोनों ने ही बीजेपी की सदस्यता ली है, जिसकी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। उनका स्वागत किया जा रहा है बीजेपी में। अभिनेता शेखर सुमन बीजेपी में शामिल हुए और ये राधिका खेड़ा कांग्रेस नेता हैं।
और तस्वीरें में आपको दिखा रहे, देखिए विनोद तावड़े, संजय मयूख, ये तमाम लोग स्वागत कर रहे हैं। विनोद तावड़े ने बीजेपी में शामिल कराया। शेखर सुमन, प्रसिद्ध अभिनेता, राधिका खेड़ा पहले कांग्रेस की नेता थी, हाल ही में इस्तीफा दिया था कांग्रेस से और कई बड़े गंभीर आरोप लगाए। आज बीजेपी के साथ शेखर सुमन और राधिका खेड़ा दोनों आ गए हैं। तस्वीरें आपको दिखा रहे बीजेपी दफ्तर की। अभिनेता शेखर सुमन बीजेपी में शामिल हो गए हैं। पूर्व कांग्रेस नेत्री राधिका खेड़ा जो प्रवक्ता थी वो भी बीजेपी में शामिल हो गई हैं। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। इन तस्वीरों को देख ही देखिए, तीसरे चरण का मतदान हो रहा है और बढ़ चढ़कर लोग हिस्सा ले रहे हैं, अपनी अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं। घरों से लोग निकल रहे हैं। वोटिंग का प्रतिशत भी लगातार बढ़ता जा रहा है।
सिर्फ मोदी जी की गारंटी की सरकार थी कि बेटी वहां सुरक्षित थी और वहां से सुरक्षा से यहां पर पहुंच सकी। और मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूं नरेंद्र मोदी जी का, श्री अमित शाह जी का और साथ ही राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जे पी नड्डा जी का कि उन्होंने मुझे मौका दिया है कि मैं राम लल्ला के इतने विशाल परिवार का आज हिस्सा बन सकूं और भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकूं। और एक मौका नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, अमित शाह जी के द्वारा और जे पी नड्डा जी के द्वारा मुझे मिल रहा है विकसित भारत में अपना एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन देने का और नेशन बिल्डिंग में और भारत को सच में विश्व प्रसिद्ध, विश्व में सबसे बेहतरीन देश बनाने का ये मौका मिल रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद राधिका खेड़ा जी। मेरा आग्रह है शेखर सुमन जी से कि मीडिया के साथियों को संबोधित करें।
नमस्कार। मीडिया के तमाम लोग जो यहाँ मौजूद हैं उनको दिल से मेरा नमस्कार। और कल तक मुझे खुद मालूम नहीं था कि मैं आज यहाँ बैठूंगा।
और देखिए अलग अलग जगह पर आप देख रहे हैं मतदान को लेकर कितना उत्साह है। यहाँ पर देखिए आप, एक तस्वीर में आपको दिखाता हूँ, मतदान के साथ छाछ भी मिल रही है। भैया छाछ पीते पीते कैसा माहौल चल रहा है, पहले तो ये बताइए।
बस गुजरात में बहुत अच्छा माहौल है। हम मोदी की मोदी जी के साथ है।
अच्छा,
मो, मोदी जी ने बहुत विकास विकास किया और तीन सौ सित्तेर कलम, राम मंदिर जैसे दरेक मुद्दे सोल्व कर दिए हैं। हम गुजरात में छब्बीस की छब्बीस सीट भाजपा की है, एक तो आ गई है, पच्चीस की पच्चीस भाजपा की आएगी।
ये देखिए आप, ये उत्साह है और छाछ पीने के बाद ये उत्साह है। जी भाई साहब, क्या नाम है आपका?
विष्णु भाई।
विष्णु भाई, कैसा, क्या मुद्दे हैं आप लोगों के?
हाँ, विष्णु भाई पटेल। आए मोदी साहब हमारे इलाके के हैं, वोट करने के आए थे और मोदी साहब ने बहुत विकास किया और राम मंदिर का किया और तीन सौ सत्तर कलम निकाल दिया और हमारे गुजरात में सारा अच्छा मेट्रो ट्रेन लाया और बुलेट ट्रेन लाया, सभी विकास बहुत किया और मोदी के लिए हम बहुत गर्व है।
हाँ, यही वोट करने आए थे। हाँ। हम्म, अच्छा, लेकिन गर्मी में आप लोग निकल रहे हैं मतदान के लिए, क्या कहना चाहेंगे आप?
બસ અમે તો મોદી સાહેબ આવી જાય એવી જ અમારી ભાવના છે બસ.
अच्छा,
હા, અમને ગરમી નડતી નથી. મોદી સાહેબ આવી જાય તો અમને ગરમી નડતી જ નથી.
ये आप देख रहे हैं, उनका कहना है कि गर्मी भी कुछ नहीं रहेगी। और ये बताइए कि आप लोगों के मुद्दे क्या हैं?
बस
બસ વિકાસ, વિકાસ બસ.
विकास, विकास के मुद्दे पर देखिए और लोग भी हमारे साथ हैं। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
मनोज भाई।
मनोज जी, क्या माहौल चल रहा है इधर?
बहुत ही अच्छा। सुबह से मोदी जी साहब से हमने बात की भी, अमित शाह साहब से भी बात की और हमने हमारी शुभकामनाएं भी अच्छी लगाई कि आप चार सौ बाईस सीट आएगी।
अच्छा, और जो लोग कहते हैं कि नहीं आएगी चार सौ?
हाँ, नहीं नहीं, चार सौ पार तो हंड्रेड परसेंट आएगी, इसमें कोई गुंजाइश ही नहीं है।
अच्छा, तो राजपूतों का मुद्दा भी चल रहा है यहाँ पर।
हाँ, नहीं नहीं, वो राजपूतों की वो भाजपा के साथ ही है, कोई उसको तो थोड़े टाइम वो ऐसा था, बाकी तो अभी समाधान हो गया है और सब राजपूत समाज भी बीजेपी के साथ ही है।
अच्छा, और हाँ, और भी लोग हमारे साथ हैं। नमस्ते, आपका क्या नाम है, कैसा रहा, आपके क्या मुद्दे चल रहे हैं?
ભારતીબેન। नहीं, अच्छा है।
अच्छा है। तो ये आप देखिए, भी धूप है, भीड़ है, लेकिन उसके बावजूद भी छाछ मिल रही है, मतदान के लिए पहुंचना है। हमारी सहयोगी सुचरिता का एक बार रुख करते हैं। सुचरिता, जरा बताइए, गुजरात में गर्मी तेज है फिर भी लोग निकल रहे हैं, वहां की तस्वीर दिखाइए आप दर्शकों को।
मृदुल, उत्तर भारत में तो हर जगह इस वक्त प्रचंड गर्मी है और मुझे लगता है कि जो लोग इस गर्मी के बावजूद और अपनी कठिनाइयों के बावजूद बाहर आ रहे हैं वोट देने, उनकी प्रशंसा भी बनती है और मुझे लगता है कि उनका प्रोत्साहन भी बनता है। सर, आप लोग दोनों पति पत्नी हैं, तो देखिए वोट देने आए आप, मैं देख रही थी।
हाँ जी, हाँ जी,
आ, क्या नाम है आपका सर?
हाँ जी, हाँ जी। मेरा नाम तो ऋषि कुमार है और इसका नाम है सुनीता।
अच्छा, तो ऋषि और सुनीता जी, इतनी गर्मी है उसके बावजूद लोग वोट देने आ रहे हैं?
हाँ जी, हाँ जी, आ रहे हैं हमारे मोहल्ले से, मैंने तो ज़्यादातर देखा है लोग वोट डालने ही आ रहे हैं।
हाँ, तो क्या लगता है इतनी गर्मी के बावजूद भी लोग वोट वोट
हाँ।
वोट डालना ये हमारा अधिकार है, डालना चाहिए वोट, अच्छा लगता है वोट डालना।
देने क्यों निकल रहे हैं? दिमाग में उनके क्या है? हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है।
मैडम गर्मी गर्मी मेरा नाम राजन है। गर्मी तो हर साल पड़ती है, वोट पाँच साल बाद आते हैं, है?
क्या बात है।
और पाँच मिनट की मेहनत नहीं करेंगे देश के लिए तो क्या करेंगे?
क्योंकि फिर सरकार भी आपने चुननी है, फिर बाद में किसी को कुछ कह नहीं सकते हैं। मैम आप आई हैं, मुझे बताइए कि आगरा के लोग उत्साहित हैं वोटिंग के लिए?
हाँ, बिल्कुल उत्साहित है।
आप महिला हैं, महिलाओं